नमस्कार दोस्तों, जून का महीना आ चुका है और मोस्ट ऑफ द पीपल जो भी इन्वेस्टमेंट करते हैं Equity में वो अपने portfolio को रीबैलेंस जरूर करते हैं। रीबैलेंस की इंपॉर्टेंस क्या है इसको आप लोग समझिए। रीबैलेंस अगर आप अपने portfolio करते हैं तो वहां पे आप लोग को समझ में आता है कि आप लोगों के portfolio में किस तरीके के सेक्टर को रखना चाहिए या फिर कौन से स्टॉक आप लोगों को भरपूर रिटर्न दिला चुके हैं, अब वहां से निकलना चाहिए, कौन सा सेक्टर एक साइकिल में मूव करने वाला है उसको हम लोग बाई करने वाले हैं। You know एक बॉटम हम पकड़ते हैं जब भी हम अपने portfolio को रीबैलेंस करते हैं। तो आप लोगों का जून का महीना एक बेस्ट महीना माना जाता है क्योंकि अप्रैल महीने you know जब फाइनेंशियल ईयर हमारा स्टार्ट होता है अप्रैल में, तो हमारा जब एक महीने अप्रैल मार्च में पता चल जाता है क्या मार्केट मूवमेंट देने वाला है और किस तरीके से हम अपने portfolio को लेकर के आगे बढ़ेंगे। तो इसीलिए दोस्तों जून का महीना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आप लोगों के portfolio के rebalancing की। portfolio rebalancing में सबसे पहला जो जरूरी चीज़ है वो आप लोगों को देखना है कि आपने कब इन्वेस्टमेंट किया था और कौन से इन्वेस्टमेंट का गोल पूरा हो चुका है। जैसे कि आपने कुछ शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट बना रखे हो बट अब वो उसको you know आप लाद करके आगे लेकर के जाना चाहते हैं, तो आप ऐसा मत करिए। आपने जो गोल बनाए थे वो गोल कंप्लीट हो चुके हैं तो आप उसको पूरा करिए। और यहाँ पे लॉस बुक करने की भी जरूरत है। आपने ऐसे बहुत सारे स्टॉक में इन्वेस्टमेंट किया होगा जो ऑलरेडी आपको नुकसान करा रहे हैं, आप लोगों को फ्यूचर में भी वो नुकसान कराएंगे क्योंकि आप लोगों ने जिस वजह से उनको लिया था उस तरीके से परफॉर्मेंस नहीं दे पा रहे हैं और आप उनको सोच रहे हो कि नीचे जाएंगे फिर ये ऊपर बाउंस करेंगे। तो आप उनकी फंडामेंटल को देखो, आप उनकी एनालिसिस करोगे क्या एक्चुअल में ये स्टॉक आगे जा सकते हैं या फिर केवल और केवल मैं एक प्रेम बना चुका हूं स्टॉक से कि भैया ये स्टॉक तो मूव करेगा ही, क्योंकि आप लोगों को वो मूवमेंट दिखा चुका है। जब आप किसी भी स्टॉक पे प्रॉफिट देख लेते हैं ना, कुछ परसेंटेज ऑफ रिटर्न देख लेते हैं, तो आप लोगों को लगता है कि दोबारा से कि बाउंस बैक करेगा और फिर हमें वो रिटर्न निकाल करके देगा और तब जा करके निकलेंगे। और जब उस जगह पे पहुंच जाता है तो फिर आप सोचते हो कि और ऊपर जाएगा, फिर वहां पे आप फंस जाते हो जब वो दोबारा गिर जाता है। तो आप ऐसे स्टॉक को फाइंड करो, क्या इस तरीके के स्टॉक हैं जो आप लोगों के portfolio को you know काफ़ी धीमा कर दिए हैं या फिर आप लोगों के portfolio को काफ़ी नेगेटिव लेकर के जा रहे हैं। तो ये महीना है आप लोगों के लिए इन्वेस्टमेंट का और सही स्टॉक को चूज करने का। और दूसरा दोस्तों आप लोगों का Equity में ही है Mutual Fund. Mutual फंड्स को बिल्कुल भी you know दरकिनार मत कीजिएगा, भले ही आप लोगों का लॉन्ग टर्म का गोल है बट आप लोगों को अपने portfolio को एक बार जरूर रिव्यू करके उसको रीबैलेंस करना है। मे बी आप लोगों ने स्मॉल कैप, मिड कैप या फिर लार्ज कैप या फिर किसी भी सेक्टर में इन्वेस्टमेंट किया हो तो आप, आप लोगों को देखने की जरूरत है कि क्या आपने उस सेक्टर को चूज लिया है। जैसे कि अगर हम बात करते हैं टेक सेक्टर की, IT sector की, तो IT sector में क्या चल रहा है दोस्तों, अभी करेक्शन चल रहा है। तो इस समय काफ़ी अच्छे अच्छे स्टॉक काफ़ी अच्छी वैल्यू पे हमें मिल रहे हैं। तो आप क्या कर सकते हो कि IT में अपना इन्वेस्टमेंट बना सकते हो, उस तरीके के सेक्टर फंड में जा सकते हो। या फिर अगर आप लोगों को लगता है कि बैंकिंग एंड फाइनेंशियल स्टॉक्स जो हैं या फिर इस तरीके के म्यूचुअल फंड्स अच्छा रिटर्न दिला सकते हैं इन फ्यूचर, या फिर You know आप लोगों को एक पर्टिकुलर कोई सेक्टर, ऑटो सेक्टर पे फोकस करना है, आप लोगों ने समझ में आ गया है कि भैया मुझे ये सेक्टर काफ़ी बढ़िया अंडर वैल्यूड मिल रहा है। अब उन सेक्टर में जाकर के आप देखो कि कौन से वैल्यूड स्टॉक हैं। You know आपको हर सेक्टर में कुछ भी जाकर के नहीं खरीद लेना है। आप ये फाइंड करो कि अगर ये सेक्टर अंडर परफॉर्म कर रहा है तो इनमें वैल्यूड स्टॉक कौन से हैं जिनकी पोटेंशियल है आगे बढ़ने की, तो आप उस तरीके के सेक्टर में भी डाल सकते हो पैसा Mutual Fund में, क्योंकि हर तरीके के सेक्टरल Mutual Fund आप लोगों के सामने अवेलेबल है और आप लोगों का अच्छा खासा रिटर्न वो बना सकते हैं आने वाले तीन से पांच सालों में। rebalancing की इंपॉर्टेंस है दोस्तों, और इस तरीके से आप rebalancing कर सकते हैं। बाकी अगर मैं आप लोगों को कुछ इसके अलावा टिप्स देना चाहूँ तो मैं कहूँगा कि आप अभी निफ्टी फिफ्टी को अवॉइड करो, क्योंकि ऑल टाइम हाई पे है, यहां से कुछ भी हो सकता है। मार्केट के ग्लोबल सेंटिमेंट्स बहुत अच्छे नहीं है, तो मार्केट में थोड़ा बहुत करेक्शन देखने को मिल सकता है। हाँ, अगर ऊपर की तरफ मार्केट मूवमेंट करता है तो अगर आप इंडेक्स इन्वेस्टर हो, जैसे कि निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स में इन्वेस्ट करते हो, तो आप लोगों के लिए एक अच्छी मूवमेंट ऊपर की तरफ देखने को मिलेगी। बट हाँ, वही चीज है ना कि अगर आप लोगों को बॉटम पकड़ना है तो अभी थोड़ा रुकना पड़ेगा। अगर आप लोगों के लिए ऊपर के लिए you know कुछ मिलता है तो मैं आप लोगों को बताऊंगा आने वाली वीडियोस में कि हाँ भैया यहाँ से इन्वेस्टमेंट करना सही होगा। बाकी निफ्टी फिफ्टी मैं कहूँगा कि अभी आप लोग अवॉइड कर सकते हो। बट हाँ, अगर हम इन्वेस्टमेंट करना ही चाहते हैं, लॉन्ग टर्म का गोल है, तो बॉटम या फिर ऑल टाइम हाई ऐसा कुछ है ही नहीं। हमें एसआईपी करनी है तो हर महीने पैसा डालना ही डालना है, तो आप शुरू कर सकते हो, कोई बड़ा इशू नहीं है। हाँ, वही अगर कुछ लोग बड़ा पैसा लेकर के बैठे हैं, आठ दस लाख रुपए लेकर के बैठे हैं, बीस लाख रुपए लेकर के बैठे हैं, तो वो ऑल टाइम हाई पे अगर पैसा डालते हैं तो कहीं ना कहीं उनको नुकसान हो सकता है अगर मार्केट यहां से करेक्ट होगा। और you know जब आप बड़ा पैसा डालते हो ना तो काफ़ी पैनिक फील होता है जब आप लोगों का portfolio रेड में दिखता है। I hope दोस्तों ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी। आप इस वीडियो को दूसरों तक जरूर पहुंचाइएगा जिससे कि वो भी अपने portfolio को रीबैलेंस कर सके। साथ ही दोस्तों अगर उनका कोई सवाल हो तो नीचे कमेंट वो कर सकते हैं, और बाकी आपका भी सवाल हो तो नीचे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कीजिएगा। इस तरह की और वीडियोस आप लोगों तक आती रहेंगी अगर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करते हैं। अगर आप लोगों का कोई portfolio जिसका रिव्यू चाहते हैं तो नीचे कॉमेंट कर सकते हैं, मैं जल्द से जल्द उस portfolio का रिव्यू लेकर के आने की कोशिश करूंगा। हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।